आदर्स्ट्रिक्षन सम्हेती द्वारस अंचालितर बाढ़ मेर जिल्ले के आदर्स्थ्यामंदिर के सभी भई अभईनों का आतिक अभिनेंदन हार्तिक स्वागर आज हम इसे हिंदी पद्यखंड कक्सादस्मी का पर्थम पाठ सूर्दास के पर्थम भाग का अध्यन करेंगे यह जो चित्र आप देख रहे हैं यह बक्ति कालिन का भी सूर्दास जी का है कहते हैं कि यह अंध्य होने साथ इनके नेत्र हेन होने पर भी यह स्री कृष्ण की जो पद इन्होंना लिखे थे तो ऐसा माना जाता है कि जैसे एक आँख़ों से युक्त जो व्यत्ति जिस प्रका की रचना लिख सकता है इनोंने नेत्र हीन होने पर भी स्री कृष्ण के बाल रूप और गोपियों से प्रेम के जो पद लिखे थे तो ऐसा लगता था मानने असा नेत्र उनको देखा हो ऐसे पद्धों का इनोंने बहुत ही सुन्दर वर्नन किया था तो आइए आदि हम इनके परिचे कवारिम इनका जन्म समद 1540 में और इनका निजन 1620 में हुए था यह क्रिष्ण भक्त कभी माने जाते हैं इनके जन्म के बारे में और कह गया है कि यह आग्रा और मथूरा के बीच इस्थित रूनकता ग्राम में जन्मे थी परन्तु कुछ विद्वान दिली के निकट सी ही ग्राम को भ पर यह सारसवत ब्रह्मन कहें गए किन्तों साइते लहरी में एक पद है जिसमें यह प्रथ्यूराज के आमात्य का रता था मंत्री तथा राजकवी चंद्रवरदाई कि वनसच ब्रह्म बट मालूम होते हैं इस पद में बहुत सी बातें ग्यात होती हैं इसी पद के आधार पर कहा जाता है कि ये नेत्र हिन होने के कारण एक अंद कूप में गिर पड़े थे चह दिन वहां पड़े रहने के बाद भगवान स्री कृष्ण ने दर्शन दी और सा नेत्र कर दिया इस पर सूर्दास ने कहा प्रभू चिन नेत्रों से आपके दर्शन हुए अब उन से में सांसारिक पापों को नहीं देखना चाहता उनके निविदन से नेत्र सदा के लिए बंद हो गए लेकिन उन्हें प्रध्या चक्सू का प्रभू गए शूर्दास जन्म से अंधे थे यह बात विवादास पद है इस सम्मंद में अधिकांस विद्वानों का मतिय है कि वे जी प्रभ ने अपने सिप्धांतों से सूर्दास को दिख्षित किया और उसी समय से उनकी दास्य भाव की भक्ती थी वो सख्य भाव अर्था सखा की रूप में बदल गई परिणत हो गई अपने गुरू वल्लभाचार किया अनुसार इन्होंने इस्वर की कथा को भासा में व पूर सागर इनका प्रामानेक अत्युत्तम अश्रेष्ट कावे ग्रंथ है जो इनकी कीरती को अक्ष्य है अर्था जो कभी नश्ट नहीं हो रखने के लिए प्रयाप्त है सूर्दास ने ब्रिज भासा का पर्यूक किया है इनके पूरवर्ति किसी भी कवी की भासा में काव गोपियों के जिस्टर दिखाए दे रहे है ये चित्र उस परिस्थती को इंगित कर रहे है जब स्री कृष्ण गोखुल को छोड़कर और मथूरा की और प्रिस्थान कर जाते हैं और उनके प्रेव में डूबी ये गोपियां और इस विरह को सहह नहीं पाती है और वो सोका अग्न होकर इस प्रकार के दसा में तो विरहनी बन जाती है ऐसा चेत्र यह जो दिखाई दे रहा है अगला यह जो चेत्र है इसमें उद्धव और गोपी सम्वांद कि जब गोकुल को छोड़कर स्रीकृष्ण मतुरा की और चले गई तब वहाँ पर स्रीकृष्ण को यह पता चला कि गोकृष्ण में तो गोपिया विरह अगनी में जल रही है तब वो उन गोपियों के विरह को दूर करने के लिए उद्धव को संदे स्वाहक के रूप में और गोकृष्ण भेजते हैं और उनको समझाने का प्रयत्न करते हैं परिचे हैं और और कुच ऐसे तर्क रहरती है ऐसा अथ परीचे की सबनाव हैं कि क्या-क्या किस प्रकाति आकारी हम प्राप्त करेंगे पहले दो पद हम पढ़ेंगे तो पुल पाठ में चार पद है प्रस्तावित पहले पद में कृष्ण और राधिका के मिलन का वरणा में अर्खात ये दोनों जो मिलते हैं तब आपरीचित होते हैं तो आपरीचे की इस दीवार कृष्ण की पहल से समापत होती है स्री कृष्ण जो आपरीचित राधिका को प्रश्ण पूछते हैं और परिचय प्राप्त करने का प्रयाश करते हैं राधिका बहुत चातुरा इसे क्रिष्ण की घूबियों खामियों को ब्याजिस्तूती में कह जाती है अंतथ क्रिश्न राधा को संग खेलने के लिए आमंत्रित करते हैं सेश तीन पदों में उद्धव और गोपिकाओं के संवाद है इसे भ्रहमर गीत के रूप में जाना जाता है भ्रहमर गीत हिंदी साइत्य में अनुपम है उद्धव निर्गुन ब्रहम के प्रवक्ता के रूप में गोपुलाते है निर्गुन ब्रहम अर्थात ऐसा इस्वर जो रंग रूप से निराकार है जो रंग हीन है जिसका रूप है वो अनेत है और किसी भी आकार में वो नहीं है ऐसी इस्वर्ग को मानने की जानकारी देने के लिए वे गोकुलाते हैं किन्तु कृष्ण के सम्मोहन अर्थादम के प्रेम में डूबी हुई गोपियों के विचार सुनकर उद्दव जीवी नुरुतर हो जाते हैं तो गोपिकाओं के उपालंब अर्थाद वे व्यंग से ताने कस्ती हैं और विधवधता ।करूण से भरे हैं गोपियों के व्यंग्य बानों से उद्दव का हिध्य चलनी हो जाता है और वे स्वयम भी क्रिष्ण माएं हो जाते train अर्थात वो जो निर्गुण प्रह्मों की प्रुपता की रूप में आये थे वह स्वें भी सगुण भक्ति के उपसक हो जाते हैं ऐसा माना जाता है आस्था के समक्स उद्धों के सिद्धानते वो फीके पड़ जाते हैं और ये सारे पद्ध है ये शास्वर गाने की योग् पद्धों को पढ़ने से पहले हम कुछ कठिन सब्धार्थ को जान लेंगे जिससे कि हमारे ये पद्ध हमको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ जाए खोरी अर्थात गली धोटा पुत्र अंकोर रिष्ट्वत मधुबन मथूरा मसिख श्याही अगात प्रश्ण होना खु काना ब्रह्मों में डालना भौर ब्रहमर या भावरा सोध खोज सर्दव सरकंडों के जंगन सुहात रूचिकर या अच्छा लगना स्रवनन कानों से तनक जरासी तनिक सर्वस्व सब कुछ प्रमोगी वस्मे करना दाख यानि किस्मिस गील की कठिन सब्द हम ने देखे अब हम आगे प्रतम दो पद्दों का वर्णन पढ़ेंगे और उसका आर्थ भी में समझाओंगा जो आप त्यान से सुनेंगे तो पहला पद है कि परिच्चा की कड़ी में श्रीक्रिष्न वब आगे बताते हुए परिच्चा दोने के प्रयाश करते हैं तो बूझत स्याम कॉन तु गोरी श्रीक्रिष्न है वो रादिका से पूझते हैं गोरी तुम कौन हो कहां रहती काकी है बेटी और किसकी बेटी हो देखी नहीं जो खट पर अपने ही द्वार पर अपने ही कलियों में वहीं खेलती रहती हूं या मैं क्यों आऊं सुनत रहती श्रवनने नंद डोटा लेकिन मैं यह सुनती रहती हूं कि नंद बाबा का जो लड़का है करत फिरत माखन ददी चोरी कि वो माखन और दही की चोरी करता फिरता है तो श्री कृष्णा राधिका की इस प्रकार की बात सुनकर और कहते हैं तुम्रों कहा चोरी हम ले हैं खेलन चलो संग मिली जोरी की तुम्हारा मैं क्या चुराऊंगा इसलिए तुम तो इन बातों को छोड़ो और मेरे साथ खेलने के लिए चलो सूर्दाश प्रभू रश को पंसा ने आपने साथ खेलने के लिए तैयार कर लेते हैं और खेलने चले जाते हैं इस प्रकार प्रहूं के साथ समवाद करते हैं निर्गुन ब्रह्म के बारे में वो उनको बताते हैं तब गोपियां कुछ इस प्रकार इस पद में कुछ बातें कहती हैं मधुकर श्याम हमारे चोर मन हरीलियो तनक चित्तवनी में चपल नेन की कोर पक्रेवुते हिर्देवुर अंतर प्रेम प्रती के जोर गए छड़ाई तोरी सब बंधन दे गए अंसनी अंकोर चौकी परी जागत निशिरीती दूद मिल्यों के भौर सूरदास प्रभू सर्बस लूट योग नागर नवल कि सोर इसमें गोप्यां कहती है जब उद्धव जी उनको प्रेम योग को भूलकर और निर्गुन प्रह्म की उपासना करने की जबाते कहते हैं तो वो उनको इंगित करते हुई उद्धव जी से कहती है कि मधुकर श्याम हमारे चोर है उद्धव तनक चित्वनी में चपल नेन की को और तनिक सी अपनी पलकोईं तिरची करके और हमारी और देखकर अपने ही उनको सुन्दर नेनों से हमारे मन को भी हार लिया है चुरा लिया है और पक्रेम से उनको अपने हिर्दे में पकड़े हुए थे गए छड़ाई तोरी सब बंद जो उस ब्रेम को भी वो सुड़ा के और सब बंदन तोड़कर और अपनी जो मधूर मुस्कान यासी वो रिश्वत की रूप में देकर और खुद यहां से चले गए है चौंकी परी जागत निसी बीती अब तो हम उनके विरह में जो दुखी होकर और बैठी रहती है रात को जब हम सोती है आधी रात गुजरती है उस समय हम चौंक पड़ती है कि हमारे स्री कृष्ण आ गए है ऐसा सोचकर और उठखड़ी होती है और उसी समय वो कृष्ण तो नहीं आते दूत मिल्यों एक भौर यानि उसी समय आप जैसा एक आला का लुटार भौरे के समाने एक सूरदाज ने हमारे सबकुछ नंड कि अब हमारे जो उनके उस प्रेम के अलवा हमारे पास कुछ भी नहीं है तो हे उत्व तुम हमारे से क्या लोगे हमारे पर आपके बातों कोई प्रभाव नहीं पढ़ने वाला है ऐसी बातों करते हैं आगे ये प्रतम पद और पदपन ने जो पढ़ा उसकी प्रतम पद की व्याक्या है इसको एक बार फिर आप अच्छी तरह से पढ़ेंगे तो यह आपको चिरिस्मर्थी के रूप में याद रहेगी और पूरा पद है वो अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा यह दूसरे प में आपको कुछ प्रश्ण करने हैं आमने जो परिच्छे पढ़ा था वो का भी परिच्छे अपने सब्दों में लिखना है दूसरा है कि रादा ने नंद बावा के पुत्तर के बारे में क्या सुन रखा था उसको लिखना है प्रश्णती ने रादा को क्रश्ण अपने सा है और मैं समझता हूं कि यह दो पद है आपको बहुत अच्छी तरह से दो तीन बार आप इस वीडियो को देखेंगे सुनेंगे समझेंगे तो यह आप अच्छी तरह से इसको कर सकते है समझ सकते है हूं हूं है